गुड मॉर्निंग दोस्तो आई होप आप सभी लोग बड़ी आ होंगे तो दोस्तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो हरी आना में परवार पैचान पत्तर बने हुए हैं अगर उनमें आपकी जो डेट वबर्थ गल्त डाल दी गई है तो आप उसे गर बेठे कैसे ठीक कर सकते हो तो दोस्तो अगर आपका हमारे चैनल पर नहीं आयो पहले तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें तो दोस्तो वीडियो करते हैं शुरू और साथ में दोस्तों आपको बताएंगे कि डेटो पर सही करने के लिए आपको क्या क्या डॉकॉमेंट जो की होने चाहिए आपके पास तो दोस्तों वीडियो करते हैं शुरू तो दोस्तों हमने प्रवार पैचानपत्तर की जो अफसल साइट है उसको लोगण करके रखा हुआ है तो दोस्तों आपको जो डेटो बर सतारने के लिए ठीक करने के लिए आपको जहां पर एक option मिल जाता है citizen login इस पर दोस्तों आपको क्लिक कर लेना है और उसके बाद जहाँ पर select कर लेना है correction module जैसे दोस्तों से select करोगे तो आपको जहाँ पर अपनी family id फिल कर दीनी है तो दोस्तों हमने जो family id नंबर है वो फिल कर दिया है उसके बाद जहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है गैट जो की family इस पर आपको क्लिक कर देना है उसके बाद आपके जो पूरे प्रवार की details आ जाएगी तो दोस्तों से मैंने security की बज़र से hide कर दिया है उसके बाद जैसे member की जो आपको date over change करनी है उस date जो की member को जहाँ पर select कर लेना है जैसे example के लिए मैं इसे select कर लेता हूं और उसके बाद जहाँ पर दोस्तों कापी सारे option मिल जते हैं में जो कि हम change बगेरा कर सकते इन में से तो जहाँ पर हमें जो DOV change करना है तो हमें DOV select कर लेना है दोस्तों और उसके बाद इस प्रकार के जो interface आपके सामने आ जाएगा उसके बाद दोस्तों जहाँ पर जो आपकी correct जो की सही सही जो date of birth है उसको जहाँ पर fill कर देना है जो दोस्तों आपके पास जो सरकारी डोकॉमेंट होना चाहिए जिसमें जो date of birth सही हो वो ही जहाँ पर required रहेगा तो जहाँ पर हम example के लिए एक data आपको जो select करके रिखा देते हैं जैसे हमने date select कर लिया है और उसके बाद लिखा हुआ जहाँ पर आप पड़ भी सकते हो सार्च कर लेना है जैसे आप सार्च करोगे तो दोस्तों उसके बाद जो आपने परवार पैचान पत्र में mobile नंबर दिया हुआ है उस पर एक OTP जाएगा तो दोस्तों हम इसमें OTP फटा-फट से फिल कर देते हैं और उसके आगे बताते हैं आपको कौन-कौन से करने के लिए तो दोस्तों हमने OTP डालकर संबिट कर दिया है उसके बाद जहां पर लिखा हुआ है स्लेक्ट डॉकॉमेंट तो दोस्तों इनमें आप क्या लगा सकते हो हम आपको बता देते हैं एक तो आप जहां पर बर्द सर्टिफिकेट जहां पर स्कूल लीविंग तो आप उसे भी जहां पर लगा सकते हो तो दोस्तों इस तरीक के से जो अपने जो डेटों पर सको सही कर सकते हो जैसे हमने दारकर जहां पर स्लेक्ट कर लेते हैं आपको पताने के लिए उसके बाद जहां पर दोस्तों डेटों आपको डाल देनी है उसका दारकर नमबर ड पर लगा सकते हो उनमें कोई यश्ती नहीं है फादर का धारकार नमबर जहां पर लगा सकते हो और डेट आपड़ आपने बिढ़ वह था उसे डेट को जहां पर सेलेक्ट कर देना उसके दोस्तों जहां पर उसको 200KB का जो आपको document होना चाहिए जो दार कार्ड आपने select किया है उसको जहाँ पर डाल देना है जाने कि इसमें file को select कर लेना है और जरनेट OTP आपको click कर लेना है द्वारा से आपके phone पर एक OTP जाएगा तो उससे जो आपका date of verse दोस्तों सही हो जाएगा एक बीक में तो दोस्तों अगर आपको वीडियो बढ़िया लगी हो चैनल को subscribe करें और वीडियो को like करें मिलते हैं दोस्तों next वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद बंदे मातरम